A very good evening to all of you once again. आपका सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके नए YouTube channel AVS English zone में। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा मैं जो मैंने टॉपिक दिया आपका NARRATION, क्योंकि इसके पहले आपने सेंटेंस के बारे में जान चुके थे और आप जिस आ, पांचों भागों को मैंने एक्सप्लेन किया था, टाइप्स जितने भी थे सेंटेंस के, असर्टिव सेंटेंस को, इंटरोगेटिव सेंटेंस को, इंपरेटिव, एक्सक्लेमेटरी और ऑप्टेटिव सेंटेंस को, इन पांचों को मैंने अलग-अलग टॉपिक बनाकर डिस्कस किया है। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे और वहां पर आप पूरे लिंक में पूरे चीज़ों को आप डिटेल्स पढ़ सकते हैं, जान सकते हैं, क्योंकि इसको पढ़ना ज़रूरी है। उसके बाद ही आप NARRATION के बारे में समझ सकते हैं, क्योंकि जब तक सेंटेंस समझ में नहीं क्लियर होगा तब तक NARRATION भी कुछ आपको डाउट होगा और दिक्कत भी पैदा होगी। और NARRATION के बारे में बताना चाहूँगा मैं, NARRATION जो शब्द है वो आपका सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के स्टैंडर्ड में आपको NARRATION पढ़ने के लिए मिलता है। और यहाँ तक कि इसलिए यह इम्पोर्टेंट है कि जितने भी कंपटीशन वाले एग्जाम्स होते हैं उन सभी में NARRATION से कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। इसलिए आपको ग्रामेटिकली दृष्टिकोण से, एंगल से और एकेडमिक एंगल से, इन दोनों एंगल से, ग्रामेटिकली और एकेडमिक, इन दोनों चीज़ों से और कंपटीशन लेवल से, इन सबको और कंक्लूजन किया जाए, एक तरह से पूरा कंबाइन किया जाए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये चैप्टर्स है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके बारे में डिस्कस आप अच्छे से करेंगे और डिटेल से करेंगे। So without wasting your time let's about, चलिए जानते हैं कि NARRATION क्या होता है, कैसे इसकी संरचना होती है, क्या-क्या इसके रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं, किन चीज़ों को, किन सावधानियों को, किन प्रिकॉशंस को, कॉशंस को हमको ध्यान रखना होगा और किस तरीके से अपने NARRATION को बेहतर और मजबूत बना सकते हैं। सबसे पहले समझिए कि NARRATION जो होता है वो नैरेट शब्द से बना है, N A double R A T E से बना है। तो नैरेट का मतलब होता है कहना या बताना, और नैरेट एक वर्ब होता है और वर्ब से जैसे ही इसको नाउन में कन्वर्ट किया जाता है तो NARRATION हो जाता है। तो NARRATION in other word we can say statement, यानी NARRATION को दूसरी भाषा में हम स्टेटमेंट के नाम से भी जानते हैं, जिसको हिंदी में कथन कह सकते हैं। यानी कथन क्या होते हैं, ये जो NARRATION होता है वो टू टाइप्स के होते हैं, पहला डायरेक्ट NARRATION और दूसरा इनडायरेक्ट NARRATION। मतलब NARRATION जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, पहला डायरेक्ट NARRATION और दूसरा इनडायरेक्ट NARRATION। हिंदी में कहें तो डायरेक्ट NARRATION को प्रत्यक्ष कथन और इनडायरेक्ट NARRATION को अप्रत्यक्ष कथन कहते हैं। ये सारे चीज मैं पहले से लिख दिया हूं ताकि समय कम लगे और बेहतर से बेहतर आपको मैं समझा सकूं।
NARRATION के मैंने बताया आपको दो भागों में, डायरेक्ट NARRATION और इनडायरेक्ट NARRATION. तो डायरेक्ट NARRATION के टू टाइप्स होते हैं, एक रिपोर्टिंग वर्ब होता है और दूसरा रिपोर्टेड स्पीच। सबसे पहले इन दोनों से आने के पहले पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि डायरेक्ट NARRATION क्या है और इनडायरेक्ट NARRATION क्या है। अभी मैंने आपको हिंदी में बताया कि डायरेक्ट NARRATION का मतलब होता है प्रत्यक्ष कथन और इनडायरेक्ट मतलब क्या होता है, अप्रत्यक्ष कथन। आप सभी लोग ध्यान से कॉन्सेंट्रेट होकर सुनेंगे और कहीं दिक्कत होगा उसके बाद कमेंट्स में जरूर बताएंगे। तो डायरेक्ट कथन क्या होता है, वक्ता के कहे गए शब्दों को समझेंगे, जो स्पीकर होता है, जो वक्ता होता है, उसके कहे गए शब्दों को ज्यों का त्यों कह देना। वक्ता के कहे गए शब्दों को ज्यों का त्यों कह देना डायरेक्ट NARRATION कहलाता है। और इनडायरेक्ट जो होता है, वक्ता के कहे गए शब्दों को ज्यों का त्यों न कह के, जैसे ही बोला उस तरह ना कहना है, उसके कहे गए शब्दों को ज्यों का त्यों न कह के अपने शब्दों में उसके भाव को व्यक्त करना ही क्या कहलाता है, इनडायरेक्ट NARRATION कहलाता है। एक बार और डिस्कस कर लेते हैं। डायरेक्ट NARRATION का मतलब होता है कि वक्ता के कहे गए शब्दों को ज्यों का त्यों कह देना डायरेक्ट NARRATION, और वक्ता के कहे गए शब्दों को ज्यों का त्यों न कह के अपने भाव में व्यक्त करना इनडायरेक्ट NARRATION कहलाता है। I hope ये बातें क्लियर होंगी। दूसरी चीज, अभी आते हैं हम लोग डायरेक्ट NARRATION के रूल्स और रेगुलेशन पे, क्योंकि हमको अभी तो चेंज करना नहीं है। पहले ये समझ लेते हैं कि डायरेक्ट NARRATION के रूल्स और रेगुलेशंस क्या होते हैं, क्या-क्या हमको सावधानियां बरतनी पड़ती है, इसके क्या-क्या क्वेश्चंस होते हैं, उसके बाद हम आगे पढ़ के डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो डायरेक्ट NARRATION होता है उसके टू टाइप्स होते हैं, एक रिपोर्टिंग वर्ब होता है और दूसरा रिपोर्टेड स्पीच। रिपोर्टिंग वर्ब क्या होता है कि वक्ता जिस रिपोर्टिंग वर्ब से बात को शुरू करता है, जो वक्ता होता है जिस बात, जिस रिपोर्टिंग वर्ब से अपनी बात को शुरुआत करता है, जो इन्वर्टेड कामा के बाहर होता है, उसे हम रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं। और रिपोर्टेड स्पीच क्या होता है कि वक्ता के द्वारा यानी स्पीकर के द्वारा जो कुछ भी कहा जाता है या बोला जाता है, जिसे इन्वर्टेड कामा के अंदर लिखा जाता है, उसे हम रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। एक एग्जाम्पल मैंने दिया है ये समझाने के लिए कि रिपोर्टिंग वर्ब क्या है और रिपोर्टेड स्पीच क्या है। आप ये देख सकते हैं, मैंने एग्जाम्पल में लिखा है they said to me you have completed your work. मैंने क्या कहा है, they said to me. अब आपको पहले समझना कि इसमें रिपोर्टिंग वर्ब क्या है और रिपोर्टेड स्पीच क्या है। आपने देखा कि they said to, ये नहीं कहने का मतलब जो सेड टू होता है यही रिपोर्टिंग वर्ब का काम करता है, लेकिन कहने का मतलब यह है कि इसमें सब्जेक्ट भी होता है, वर्ब भी होता है और ऑब्जेक्ट भी होता है। तो यह सारे के सारे जो वर्ड्स होते हैं, एक सेंटेंस का निर्माण करते हैं जिसको इस सेंटेंस में इस वर्ब से अलग नहीं किया जा सकता। इसलिए पूरे चीज को नहीं, दे से लेकर मी तक का पूरे को हम क्या बोलेंगे, रिपोर्टिंग वर्ब। यानी यह जो आपका ये हिस्सा हो गया दे सेड टू मी, ये क्या कहलाएगा, रिपोर्टिंग वर्ब। और इसके बाद जो इन्वर्टेड कामा के अंदर रखा हुआ है, यानी यहाँ पे इन्वर्टेड कामा भी है, समझेंगे, यानी जो ये इन्वर्टेड कामा है इनके अंदर, यानी यहाँ से देखकर यहाँ तक, यानी क्या you have completed your work, ये जो इन्वर्टेड कामा में क्लोज है उसको हम रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। क्लियर बातें? यानी इन्वर्टेड कामा के बाहर का जो होता है उसे रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं और इन्वर्टेड कामा के अंदर जो लिखा होता है उसे रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। डेफिनेशन क्या दे सकते हैं आप कि वक्ता के द्वारा जो भी मेन वर्ब से वाक्य शुरू जो होती है, यानी रिपोर्टिंग वर्ब से जो वाक्य की शुरुआत होती है उसे हम रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं, और उसके द्वारा जो कही गई बात होती है जो इन्वर्टेड कामा के अंदर लिखा होता है उसे हम रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। I hope ये बातें क्लियर हो गई होंगी। दूसरी चीज आते हैं, रख रहा है, लिखे हम कुछ सम कॉमन पॉइंट, कुछ डायरेक्ट NARRATION के कुछ कॉमन पॉइंट्स होते हैं जिनको हमको ध्यान देना पड़ेगा कि क्या वो कॉमन पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट में लिखा है डायरेक्ट स्पीच में, डायरेक्ट स्पीच में वक्ता के कथन को इन्वर्टेड कामा के अंदर लिखते हैं। यानी जो डायरेक्ट स्पीच होता है, ये आपका डायरेक्ट स्पीच है क्योंकि अभी इसको चेंज नहीं किया गया है, तो इसलिए पूरा चीज क्या कहलाएगा, ये डायरेक्ट स्पीच कहलाएगा। अब थोड़ा ध्यान समझिएगा, डायरेक्ट स्पीच का मतलब क्या है कि जब कोई बात किसी के सामने कह दिया जाए तो वो डायरेक्ट हो गई। एज एग्जाम्पल हम लेते हैं, अगर हमें किसी से कोई बात कहना है, एज एग्जाम्पल मेरे सामने सपोज that कोई महेश नाम का लड़का है और उससे हम ये कहें कि महेश ये कलम अपनी ले लो, या महेश तुम बहुत अच्छे लड़के हो। मैंने कह दिया महेश तुम बहुत ही अच्छे लड़के हो। कोई महेश नाम का लड़का मेरे सामने खड़ा है और मैंने उसको कह दिया कि महेश तुम तो बहुत अच्छे लड़के हो, तो ये बात मैं डायरेक्ट कह रहा हूं उसको, गौर करिएगा, महेश मेरे सामने है इसलिए मैं उसको डायरेक्ट कह दे रहा हूं, लेकिन ये हो गया डायरेक्ट NARRATION. लेकिन अगर बाय the way मैं वो महेश नाम का आदमी मेरे पास मौजूद नहीं है और मैं अपनी बात किसी दूसरे के माध्यम से उस तक पहुंचाना चाहता हूं, और जो दूसरा पर्सन होता है, आप सबको पता है कि सेकंड पर्सन जो यू होता है, मैंने आपको इंपेरेटिव सेंटेंस में बताया था, जो सेकंड पर्सन you होता है, अगर बाय the way तीन लोग हैं, वो नहीं है तीसरा आदमी, मैंने कहा अरे सुनो सेकंड पर्सन कोई है यू, जिस समय कह रहा हूं महेश एक अच्छा लड़का है, तो अगर महेश होता तो मैं डायरेक्ट महेश से कह देता, लेकिन महेश तो है नहीं, मैं ये बात किसके थ्रू कह रहा हूं, तुम्हारे थ्रू कह रहा हूं, जो यू काल्पनिक नाम है जो है, तो मैं उसके जरिए बात कह रहा हूं कि वो एक अच्छा लड़का था। अब ये जब यू वाला जब कहीं जाएगा और महेश से मिलेगा तो कहेगा अच्छा सर बता रहे थे कि तुम एक बहुत अच्छे लड़के हो, क्यों? क्योंकि जो मैं बात कहा था महेश को वो डायरेक्ट बात हो गई, लेकिन मेरी बात को उस यू के द्वारा उस महेश तक पहुंचाया जा रही, तो ये क्या होगा, वो इनडायरेक्ट NARRATION हो गया है। क्लियर है? क्योंकि मैं जब बात कह रहा हूं सामने वो आदमी मौजूद है तो डायरेक्ट बात हो गई, लेकिन मेरी कही बात को ट्रांसफॉर्म कर दी गई यू के पास, और यू ने मेरी बात को बताया किससे, महेश को जाकर। क्योंकि महेश को जब बता तो मैं मौजूद था तो मैं कह देता, लेकिन जब मेरी बात को वो ट्रांसफर करेगा तो वो क्या कहलाएगा, इनडायरेक्ट NARRATION. क्यों? क्योंकि मेरी कही गई बात को क्या कर रहा है, वो दोहरा रहा है, महेश को सूचना दे रहा है। क्लियर है बातें? अब कहने का मतलब है कि सम कॉमन रूल्स क्या होते हैं इसके, कि आपका जितने भी डायरेक्ट स्पीच में करा वक्ता के कथन को, यानी वक्ता के कथन को इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिखते हैं। यानी आप देख सकते हैं कि रिपोर्टेड स्पीच में जो भी कुछ कहा गया है उसको क्या किया गया है, डायरेक्ट स्पीच में हमेशा रिपोर्टेड स्पीच को इन्वर्टेड कामा के अंदर लिखा जाता है। यानी जो भी वक्ता कुछ कहता है, यानी दे जो भी कुछ कह रहा है उसको क्या किया गया है, इन्वर्टेड कामा में क्लोज कर दिया गया है। यह इन्वर्टेड कामा है, ध्यान देंगे क्या किया गया है, यानी वक्ता के द्वारा जो कुछ भी कहा गया, आप देख सकते हैं कि वक्ता के द्वारा जो कुछ भी मेंशन किया गया वो सब के सब क्या है, यानी वक्ता के द्वारा जो कुछ भी कहा गया है वो हमेशा क्या है, इन्वर्टेड कामा के अंदर कहा गया। क्लियर? आप देख सकते हैं क्या कह रहा है, कह रहा है after reporting verb used comma, यानी कहने का मतलब जो रिपोर्टिंग वर्ब है, सेड टू आया हुआ है तो रिपोर्टिंग वर्ब के बाद कामा का प्रयोग करेंगे। आप देख रहे होंगे कि यहाँ मी लिखा हुआ है, गौर करेंगे अगर ऑब्जेक्ट होगा तो ऑब्जेक्ट के बाद कामा का प्रयोग करते हैं, लेकिन अगर ऑब्जेक्ट नहीं दिया हुआ है तो सेड के बाद कामा पर प्रयोग करते हैं, यूज करते हैं। इसलिए पहले लिख दिया गया है कि after reporting verb used comma, मतलब क्या, रिपोर्टिंग वर्ब के बाद हमको कामा का प्रयोग करना पड़ता है। लेकिन अगर रिपोर्टिंग वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट दिया हुआ है तो कामा का प्रयोग हमेशा ऑब्जेक्ट के बाद करते हैं। क्लियर है? दूसरा चीज, इन्वर्टेड कॉमा का first letter should be in capital, यानी इन्वर्टेड कामा का अंदर जो पहला अक्षर होगा, जो पहला लेटर होगा वो हमेशा कैपिटल होगा। यानी वक्ता के द्वारा जो कुछ कहा गया है उसमें का जो पहला लेटर होगा, यानी यू आप देख रहे हो कि यू मैंने कैपिटल लेटर में लिखा हुआ है, क्योंकि वक्ता के द्वारा कही गई बात है, ये रिपोर्टेड स्पीच है, इसलिए जो पहला अक्षर होगा वह क्या होगा, कैपिटल लेटर में ही होगा। क्लियर है बातें? ये हो गई रूल्स किस चीज की, डायरेक्ट NARRATION की। ये हमको पॉइंट में ध्यान रखना होगा, अगर कोई दिक्कत हो जरूर पूछेंगे। एक बार आप पूरा स्क्रीनशॉट लीजिए, क्योंकि यह चीजें नियम मैं आगे भी फॉलो करूंगा, इसलिए आपको इसका स्क्रीनशॉट रखना जरूरी है। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप।
ओके, अब यहाँ देखते हैं हम क्या, जो NARRATION होता है इन पाँचों पॉइंट पे काम करता है। किस पॉइंट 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 पे देख रहे हैं आप? असर्टिव, इंट्रोगेटिव, इंपरेटिव, एक्सक्लेमेटरी और ऑप्टेटिव। इसलिए मैंने कहा था कि जो आई बटन है वहां पे आप इस पांचों का डिस्क्रिप्शन में मैंने मेंशन किया हुआ है, आप जाकर डिटेल में इसको पढ़ लेंगे। और पढ़ने के बाद यानी जो हमारा NARRATION होता है इन्हीं पांचों बिंदुओं पर, इन्हीं पांच पॉइंट पे काम करता है, असर्टिव पे, इंट्रोगेटिव पे, इंपरेटिव, एक्सक्लेमेटरी और ऑप्टेटिव, यानी ये पांचों सेंटेंसों पे हमारा NARRATION का निर्माण किया जाता है, बनाया जाता है। अब देखते हैं कि डायरेक्ट से जब हम इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं, यानी जो भी हमारा सेंटेंस आएगा, जो भी हमारा रिपोर्टिंग और रिपोर्टेड स्पीच होंगे, उसको डायरेक्ट में तो ऐसा दिखाई देगा, लेकिन जब इसको इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो उसके रूल्स क्या होते हैं। जरूरी है कि डायरेक्ट के रूल्स हमको पता चल गए। अब हमको जानना ये भी है कि जब हम डायरेक्ट के सेंटेंस से अगर इनडायरेक्ट में बदलते हैं, यानी डायरेक्ट NARRATION से इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं, तो हमें क्या-क्या जानकारी और सावधानियां बरतनी चाहिए। पहला चीज ये है कि रिमूव इन्वर्टेड कॉमा। ये क्या कर रहा है? रूल्स फॉर इनडायरेक्ट NARRATION, यानी ये क्या है कि डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में जब चेंज करते हैं तो उसके क्या-क्या नियम होते हैं, ये हमको पहले समझना होगा। तो पहला पॉइंट मैंने लिखा है रिमूव इन्वर्टेड कॉमा, यानी जैसे ही आप डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं, as could as possible you have to remove all types of inverted comma, don't forget. यानी जैसे ही हम, हम रिपोर्टिंग वर्ब यानी डायरेक्ट NARRATION को इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं, जितने भी इन्वर्टेड कॉमा आपको दिखाई देंगे उसको रिमूव्ड कर देना है, हटा देना है, रिमूव्ड कर देना है। रिमूव करना मतलब क्या? हटा देना है। दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है मैंने कि after reporting verb no use comma, after reporting verb no use comma, यानी कहने का मतलब जैसे इसको इनडायरेक्ट में चेंज किया जाएगा, कोई भी आप जैसे बताया गया था रिपोर्टिंग वर्ब का कॉमा का प्रयोग करते हैं ना, लेकिन जैसे आप इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे यह comma automatically will be disappeared, इसको गायब कर देंगे, हटा देंगे। यानी all types commas and single commas inverted comma will be finished, will be vanished, इसको गायब कर दिया जाएगा। ठीक है। दूसरी चीज क्या कर रहा है? No change reporting verb tense, यानी जो रिपोर्टिंग वर्ब का टेंस होता है, अगर ये जिस टेंस में होगा, सबको पता है टेंस के बारे में, और आप रिकमेंड करेंगे तो मैं टेंस भी आपको मैं पढ़ाऊंगा और नेक्स्ट टाइम इसको पढ़ाऊंगा भी। कह रहा है कि रिपो-, कह रहा है reporting, no change reporting verb tense, यानी जो हमारा रिपोर्टिंग वर्ब होता है, यानी इसको मतलब क्या बोलते हैं, इसको रिपोर्टिंग वर्ब कहेंगे और यहाँ से ये हिस्सा क्या हो गया, रिपोर्टेड स्पीच हो गया। तो रिपोर्टिंग वर्ब का जो टेंस होता है वो नहीं बदलता है, या चाहे प्रेजेंट में होगा, चाहे पास्ट में, या फ्यूचर के किसी भी प्रकार में होगा, किसी भी भाग में होगा, किसी भी पार्ट्स में होगा, there will be no change, कोई बदलाव नहीं होगा। ये जिस टेंस में होता है उसी टेंस में ही रखते हैं। शब्द बदल सकते हैं लेकिन कभी भी इसका भाव नहीं बदलता। क्लियर है बातें? अगला चीज क्या कर रहा है, reporting verb will be changed according reported speech, यानी जो रिपोर्टिंग वर्ब हमारा ये है, यानी सेड टू जो है वह रिपोर्टेड स्पीच के भाव के अनुसार बदल जाता है। यानी जो सेड टू होता है इनडायरेक्ट में जब उसको हम चेंज करते हैं तो यह बदल जाता है, किसके अकॉर्डिंग, रिपोर्टेड स्पीच के भाव के अनुसार। तो कभी ये सेड टू को हम आस्क्ड में भी बदल सकते हैं, कभी हम एडवाइस में बदल सकते हैं, कभी हम सजेस्टेड में बदल सकते हैं, कभी हम ऑर्डर्ड में बदल, बदल सकते हैं, कभी हम टेल्स में भी बदल सकते हैं। तो जैसा इसका भाव होगा, जैसा उसका टेंस होगा, उसके हिसाब से हम रिपोर्टिंग वर्ब को चेंज कर सकते हैं। क्लियर है? यानी कहने का मतलब क्या, टोल्ड में बदल सकते हैं, आस्क्ड में भी बदल सकते हैं, एडवाइस में भी, टेल्स में भी, सजेस्टेड में भी और ऑर्डर्ड में भी बदला जा सकता है। क्लियर है? किसको बदल सकते हैं? रिपोर्टिंग वर्ब को। किसके अनुसार? रिपोर्टेड स्पीच के भाव के अनुसार। क्लियर है बातें? अब आते क्या करे आप आगे बता रहा है, after reporting verb for conjunction, यानी जैसे ही रिपोर्टिंग वर्ब कंप्लीट करते हैं, यानी इनडायरेक्ट में चेंज करने के लिए तुरंत इस वाक्य को और इस वाक्य को जोड़ने के लिए, आप सबको पता है कि जब दो सेंटेंस को मिलाया जाता है तो किसी न किसी कंजक्शन का प्रयोग किया जाता है। तो जैसे ही हम रिपोर्टिंग वर्ब के बाद क्या करते हैं, इस सेंटेंस को और इस सेंटेंस को जोड़ते हैं, तो रिपोर्टिंग वर्ब के तुरंत बाद किसी न किसी कंजक्शन का प्रयोग किया जाता है, और वह कंजक्शन इफ भी हो सकता है, वेदर भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, या कोई क्वेश्चन वाला वर्ड भी हो सकता है। जैसा भाव होगा, जैसा टेंस होगा, उसके अनुसार हम कंजक्शन का भी प्रयोग करते हैं। क्लियर है? आगे देखते हैं। अगला कह रहा है except I and proper noun first letter should be in small form. मतलब क्या कह रहा है, एक्सेप्ट माने होता है सिवा या के अलावा, किसके अलावा, आई और प्रॉपर नाउन के अलावा। यानी इनडायरेक्ट स्पीच में जैसे ही चेंज करते हैं तो आपने समझा था कि डायरेक्ट स्पीच में पहला अक्षर कैपिटल होता है, लेकिन जैसे ही इसको हम चेंज करते हैं किसमें, इनडायरेक्ट स्पीच में, तो कह रहा है दो शब्द केवल आई या कोई प्रॉपर नाउन आया हो, यानी यहाँ पर यू के जगह पे या तो आई आ जाए या कोई प्रॉपर नाउन राम सीता गीता कुछ भी आ जाए, तो यह जैसा है राम या आई इसको वैसे ही तब लिख देंगे। इसके अलावा कोई और लेटर आता है तो वह स्मॉल लेटर में हो जाता है, जो कंजक्शन के बाद आप कैपिटल लेटर नहीं लिख सकते।
हमेशा स्मॉल लेटर का ही प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन वह कोई प्रॉपर नाउन ना हो और ना कोई आई से शुरुआत हो। क्लियर है? यानी आई और प्रॉपर नाउन हमेशा अपने ही रूप में रहते हैं, वह छोटा या बड़ा नहीं होते, वह बड़ा ही रहते, छोटा बिल्कुल नहीं होते हैं। क्लियर है? तो कह रहा कि आई और कोई प्रॉपर नाउन को छोड़कर अगर कोई अन्य लेटर है तो वह स्मॉल लेटर में होगा, लेकिन आई और प्रॉपर नाउन है तो कैपिटल लेटर में ही होगा। क्लियर है? लास्ट लाइन देखते हैं। Tense, pronouns, case, nearest words, time changed. यानी कहने का मतलब है अगर रिपोर्टेड स्पीच में इनडायरेक्ट चेंज करते समय टेंस भी बदल जाता है, प्रोनाउंस भी बदलते हैं, केस में भी बदलता है, नियरेस्ट वर्ड जिसको निकटता सूचक शब्द कहा जाता है वो भी बदल जाता है, टाइम बदल जाता है, ये सब के सब चीजें बदलाव होती हैं। क्लियर है? ये आपके इनडायरेक्ट के कुछ नियम हो गए, जिन नियमों को हमको ध्यान से समझना होगा, पढ़ना होगा। अगर यह चीजें अगर आपको समझ में आ गई होंगी तो नेक्स्ट क्लास में आपको असर्टिव से मैं यानी पांचों सेंटेंस को एक एक करके मैं पूरे NARRATION के थ्रू इसको मैं कंफर्म करूंगा, करेक्ट करूंगा। I hope ये पूरी बातें क्लियर समझ में आ गई होंगी। फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत होती है, कोई प्रॉब्लम होती है, तो आप इसके बारे में ज़रूर डिस्कस करेंगे। So once again, have a good day to all of you.